15 अगस्त यानी अजादी का दिन हर साल हमारे देश में सतंतरता दिवस 15 अगस्त के दिन मनाया जाता है हमारा देश 15 अगस 1947 के दिन ब्रिटिश सरकार से अजाद हुआ था ब्रिटिश सरकार ने लगभग 200 साल तक भारत पर राच किया था यह भारत का राष्ट्रिय त्योहार है 15 अगस 1947 के दिन भारत के प्रथम प्रधान मंत्री जवाहरलान नहरू ने दिल्ली में लाल किले के लाहौरी गेट के उपपर भारतिय राष्ट्रिय ध्वर्ज फेराया था इस दिन को जंडा फेराने के समारो और सांस्कृतिक आयजनों के साथ पूरे भारत में मनाया जाता है जाती धर्म को भुला कर इस दिन पतंग उड़ा कर स्वतंतरता दिवस मनाने के लिए अपनी अपनी छटों पर जाते हैं लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि स्वतंतरता दिवस के दिन ही पतंग क्यों उड़ाई जाती हैं? हम आपको बताएंगे कि क्यों इस दिन पतंग उड़ाई जाती है और यह जानने के लिए हमें पीछे हिस्ट्री में जाना होगा सन 1927 में हमारे देश के लोगों ने ब्रिटिशर्स का विरोध किया था और यह विरोध साइमन कमीशन के खिलाफ था साइमन कमीशन साथ ब्रिटिश सांसदों का सम्हू था जिसका गठन 1927 में भारत में संविधान सुधारों के अध्यन के लिए किया गया था साइमन कमीशन की चेयरमेन थे जॉन साइमन, यह कमीशन तीन परवरी 1927 में इंगलेंड से बॉमबे पहुँचा और वहां उन्हें कई भीर का सामना करना पड़ा, जो काले जंडे लेकर खड़े थे, और ऐसे ही उन्हें इस विरोध का सामना हर उस जगा करना पड़ा जहां ज विरोध को देखते हुए लाहौर के S.P. James Scott ने लाठी चार्च का ओर्डर दिया जिसके कारण लाला लाजपत राय को बहुत चोटे आई यही वज़ा है कि हमारे देश में स्वतंतरता दिवस के दिन ही पतंग उड़ाई जाती है क्योंकि उस दिन हमारे देश ने अंग्रेजों का विरोध किया था और उन पतंगों पर साइमन गो बैक के नारे लिखकर पतंगों को अकाश में उड़ाया गया था तभी से हमारे देश में स्वतंतरता दिवस के दिन ही पतंग उड़ाने का एक ट्रेडिशन सा बन गया भारत के स्वतंतरता दिवस पर पतंग उड़ाना भारत के नौर्थ डिस्ट्रिक्ट में बहुत प्रसिद है इस दिन पतंग उड़ाने के साथ साथ लोग छट पर शांदार भारती एवरेंजनों से रूबरू होने का एक समय रखते हैं अगर आप भी 15 अगस्त का इंतिजार कर रहे हैं तो आपको बता दे कि पतंग उड़ाने के लिए सबसे बेस जगाएं कौन कौन सी हो सकती हैं और वो बेस जगाएं हैं इंडिया गेट, सेंटरल पार्क, कनाट प्लेस, नहरू पार्क, लोधी गार्डन और हवेली धर्मापुर इस वीडियो में इतना ही मैकोमल पंजाब केसरी दिल्ली से अगर आप हमारी ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज पंजाबकेसरी.com को लाइक करें और अगर आप हमारी ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल पंजाबकेसरी.com को सब्सक्राइब करना ना भूलें झाल झाल